Welcome to online और offline Gyan channel, my name is Gaurav. दोस्तों, बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी उन बच्चों की तरफ से जो फ्यूचर में I T I करना चाहते हैं कि सर मुझे ये बता दीजिए, मैं फ्यूचर में इलेक्ट्रीशियन में I T I करना चाहता हूँ, मैं COPA में करना चाहता हूँ, मैं मशीनिस्ट में करना चाहता हूँ, मैं इस ट्रेड में करना चाहता हूँ, मुझे ये बता दीजिए कि इस ट्रेड की ड्यूरेशन कितनी होती है, मीन्स ये कितने साल का होता है और इसके लिए कितनी पढ़ाई करी होनी चाहिए। तो वीडियो आप पूरी देखें तभी आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल पाएगी और आपको ये भी पता चल पाएगा कि जो I T I trade आप लेना चाहते हैं या फिर आपने ले ली है वो किस कैटेगरी में आती है, इंजीनियरिंग में या नॉन इंजीनियरिंग में। और सबसे पहले सॉरी बोलना चाहूँगा कि कल आपके लिए मैं ट्रेड वाली वीडियो नहीं लेकर आ पाया, इससे पहले वाले संडे को भी नहीं लेकर आ पाया, तो सॉरी इसके लिए। एक दो दिन में आपको मैं ट्रेड वाली वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा, उसकी चिंता आप ना करें। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आर्किटेक्चरल असिस्टेंट की। एक साल की ट्रेड है, इसकी जो क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं, कुछ की क्वालिफिकेशन मैं आपको बताऊंगा, बाकी की आपको इसके राइट हैंड पे मिल जाएगी। और साथ के साथ आप ये भी देखते रहें कि आपकी जो ट्रेड है किस कैटेगरी में आती है, इंजीनियरिंग में या नॉन इंजीनियरिंग में। बेसिक कॉस्मेटोलॉजी एक साल की है, कमर्शियल आर्ट एक साल की है, कंप्यूटर हार्डवेयर नेटवर्क मेंटेनेंस एक साल की है, COPA एक साल है, डेस्कटॉप पब्लिशिंग अच्छा कोर्स है ये भी एक साल की है, डिजिटल फोटोग्राफर एक साल, Draughtsman सिविल और मैकेनिक दोनों दो दो साल की होती है, ड्रेस मेकिंग एक साल की होती है, इलेक्ट्रिशियन दो साल की होती है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक दो साल की होती है। उसके बाद नीचे बढ़े, फैशन डिज़ाइन एंड टेक्नोलॉजी एक साल की होती है, फिटर दो साल होती है, food and beverages service assistant एक साल होती है, फूड प्रोडक्शन जनरल वाला एक साल होती है, जनरल कारपेंटर एक साल होती है, आठवीं पास इसके लिए रखी हुई है। और भाई कुछ बच्चे यहाँ पर अपनी क्वालिफिकेशन कंप्लीट नहीं कर पाते, आठवीं के बाद स्कूल छोड़ देते हैं, तो उनके लिए यहाँ पर कुछ ट्रेड ऐसी है जिसमें वो अप्लाई कर सकते हैं। हेल्थ सैनिटरी इंस्पेक्टर एक साल होती है, information and communication technology system maintenance दो साल होती है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी दो साल होती है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक दो साल होती है, इंटीरियर डिज़ाइन एंड डेकोरेशन एक साल होती है, मशीनिस्ट दो साल होती है, मशीनिस्ट ग्राइंडर दो साल होती है, मैकेनिक ऑटो बॉडी पेंटिंग और रिपेयर दोनों एक एक साल की होती है, Mechanic auto electrical and electronics एक साल की होती है, मैकेनिक कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स अप्लायंसेज दो साल की होती है, मैकेनिक डीजल एक साल की होती है, मैकेनिक मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स दो साल की होती है, मैकेनिक मोटरसाइकिल एक साल की होती है, मैकेनिक मोटर व्हीकल दो साल की होती है, पेंटर जनरल दो साल की होती है और आप क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं आठवीं पास है। प्लम्बर एक साल की होती है, refrigeration and air conditioning mechanic दो साल की होती है, स्विंग टेक्नोलॉजी एक साल, क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं आठवीं पास चाहिए, नॉन इंजीनियरिंग कैटेगरी है। स्टेनोग्राफर हिंदी और इंग्लिश दोनों एक एक साल की होती है। सरफेस ऑर्नामेंटेशन टेक्निक्स एक साल की होती है, सर्वेयर भी एक साल की होती है। उसके बाद नीचे बढ़ते हैं, टेक्नीशियन पावर इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम दो साल की है, टेक्सटाइल डिजाइनिंग एक साल की है, टूल एंड डाई मेकर दो कैटेगरी है इसमें, ये जो है दोनों दो दो साल की होती है, टर्नर दो साल की, वेल्डर एक साल की और वायरमैन दो साल की। इसकी क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं। और बाकी आप चिंता मत करें दोस्तों, जितनी भी मैंने सैंतालीस की सैंतालीस ट्रेड आपको बताई है, मैं आपके लिए कुछ पर तो वीडियो लेकर आ चुका हूं ट्रेड पर। अगर आपने अभी तक वो देखी वो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक्स मिल जाएंगे। और बाकी आप चिंता मत करें, धीरे धीरे करके आपको जो है मैं सारी ट्रेड कवर करके दे दूंगा। मुझे डिटेल गैदर करने में थोड़ा टाइम लगेगा, आप बस पेशेंस रखें, आपको धीरे धीरे ट्रेड्स पर वीडियो मिल जाएगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं, अगर आप I T I से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, नौकरी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि फ्यूचर में हम आपके लिए कोई भी नौकरी की या अप्रेंटिसशिप की अपडेट लेकर आए I T I से रिलेटेड, तो वो आपसे गलती से भी मिस ना हो। धन्यवाद।